लचिमपुरकीरी उतर परदेष में इस वक्त लगतार बारिश का कहए जारी है वही ये बारिश जहां की सानों को बर्बाद कर चुकी है ओना चाने कितने हाथ से हो रहे हैं लेकिन इस बारिश ने गरीब और बेवस लोगों के आश्यानों को परवाद करना शुरू कर दिया है कुछ ऐसी ही तस्वीरे लखीम पुर्खीरी जिले के तैसिल पलिया में मजगई चोकी शेतर से सामने आई है जहां लगतार को रही बारिश के चलते आज सुबा शेतर निवादी संजीत कुमार का छप पर नुमा घर किर गया जिसकी चानकारी चोकी प्रभारी अजीत कुमार को लगी तुरंत मौके पर पहुचे चोकी प्रभारी में उनके स्टाफ ने अपने हातों से जोपड़ी को हटाना शुरू कर दिया वहीं खाने पीने की सामगरी दी गनीमत यह रही कि घर किरने से पहले पूरा परिवार घर में सो रहा था अचानक गिरी जोपड़ी से किसी तरह रखे वक्से के सहरे अपनी जान बचाए जिससे वह लोग बाल बाल बच गए वहिंगर का सारा समान उसी के नीचे तब गया वहिंगर घर घिनने की दूटना मिलने पर आनन फानन में मो के परिस्थान या पुलिस ने पहुचकर मो का मुआयना किया वहीं गरी परिवार की हालत को देखते हैं आननफानन में पुलिस के द्वारा ही छपपर के नीचे से समान को निकाला गया और यही नहीं पुलिस के द्वारा उन्हें खास सामगरी भी दी गई और संचित को आर्थिक मदद दिलवाने के वी बात कही गई फिलहाल पेडित संजीत कुमान ने सरकार से मदद की बुहार लगाई है